आउज बिल्लाही विने शेहित्वान रोजीम बिस्मिल्लाही रोख्वान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों वुफिन एक बार फिर आप लोगों की खिद्बत में हाधिर है दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सबस्क्राइब कर लें ताके मेरी हार आने वाली जो वीडियो है वो आप लोगों तक पहुंच सके और आप भी उस वीडियो से सीख सकें और साथ बेल के आईकॉन पे भी जरूर कलिक करें ताके जब भी मैं कोई नई वीडियो वा का उसाइंब्स में ग्लति है इसमें हमें दो ही क्वे मिज्स फेली वालियू है। इसमें हमें दो इक क्वेश्च यूशा दिये गह है। इन पर सॉस्ट्क बैपन वैलीय ओष्ण वोष प्रसंत कुपन बाँंडह मैंने तीय का पहरें म्मान यें हां दोज इसमें दोहा present value at 4% 5% and 3% respectively and explain the relationship between the present value and the interest rate on the basis of result और उस रिवल्ट के इसमें हमने present value calculate करनी है और इसमें हमने present value calculate करनी है और different interest rate के और calculate करनी है first of all we have to calculate the present value of a bond on a 3% then 4% and 5% after calculating the present value of this bond we have two identify what is the relationship between the present value and the bond interest के उनका आपफ में क्या relationship है वो भी हमने बताना है in the second question we have to calculate the a bank calculate the nominal price हमने nominal rate calculate करना है in which a bank offer 6% interest rate on your deposit what will be the real rate of return of your deposit if expected inflation to be 4% in future also explain the context of future equation what compensation borrow what is giving to the lender when nominal interest rate यह हमने करना है second question के अंदर तो आईए हम लोग अपने solution की तरफ चलते हैं इसमें जो हमारे इसके आए हुए मैंने इसको सबसे पहले जो एक्सल के अंदर calculate किया तो जो एक्सल की calculation है वो भी मैं आप लोगों को दिखा दिता हूं ताकि आप लोगों को उससे ज्यादा understanding आज़े तो यह हमने एक्सल ओपन किया एक्सल ओपन करने के बाद जो हमारी एक्सल की sheet है वो यह वाली एक्सल की sheet है जी इसमें देखें दी price of bond calculation using the formula as हमने यह formula एक यूज किया है इसके वरीए मैंने मतलब इसको calculate किया है इसमें bond price is equal to fee into 1 minus into 1 plus r और उसकी पावर जो minus n और divided by r और प्लस किया हमने f और divided by 1 plus r और उसकी हमें f किया है जी f जो है वो face value of bond है fee है जो वो coupon value of bond है और n जो है वो number of year है और r जो है वो interest rate है अब इसके अंदर हम लोगोंने क्या करना है जी हम लोगोंने देखना है कि हमारा जो face value है bond की 100 dollar है और जो coupon rate है वो 6% है अगर हम इसको 100 से multiply करेंगे तो हमारे पास fix dollar जो है वो coupon आजाएगा इसके पास n जो है हमारे पास number of year यहां पर number of year जो हमारे पास 3 है और जो r है वो हमारे पास different है मतलब interest rate वो 3% भी है वो हमारे पास 4% भी है और वो हमारे पास 5% भी है मतलब we have to calculate the present value of this bond by using the interest rate of 3, 4 and 5 अब यह हमने सारी यहां पर लिख दिये हैं उसके बाद जो हमारी face value है देखे मैंने हर यह मैंने तीन boxes लिए हुए है ठीक है तीनों boxes एक जो है वो हमारा जो interest rate 3% उसके लिए है एक हमारा 4% है उसके लिए है एक जो हमारा 5% ए उसके लिए है उसके सात ia कि यहां पर जे जो ऊपर वाला formula जो उसके बाद coupon rate मैंने fix वारों के लिए same है तुकेाद number of year वो हमारे पाफ 3 हैं वो भी फारों के लिए same है उसके पार number of rate of interest है वो हमारे पाफ 3, 4, 5 अब bond की present value या bond price वो हमारे पाफ हमने निकाल ली है with the help of the this formula वो यहां पर देखें मैंने यह सारी एक formula जो यहां पर बना हुआ है वो ही मैंने सारा यहां पर लिखा तो हमारे पाफ जो bond की value है by using the 3% वो 108 आ गई है और जो by using 4% वो 105 आ गई है और by using 5% वो हमारे पास 102 आ गई है तो यही जो सारी चीज़ें हैं वो ही यहां पर मैंने लिखी हैं कि यह formula हो गया bond price का वो fee into 1 plus 1 minus into 1 plus r और उसकी raise to the power minus n और divided by r और plus f और divided by 1 plus r इसकी raise to the power n face value हमारे पाफ 100 है coupon हमारे पाफ 6% है तो fix उसका और आ गई है total rate अब n हमारे पाफ 3 है और r जो है वो 3, 4, 5 है face value यहां पर मैंने सारी 100, 100 लिख दिया जी coupon rate fix है तो वो हमारे पाफ 6 dollar आ गया number of year सारों के लिए 3 है 3 है और rate of interest जो है वो पहले के लिए 3 है फिर 4 है और फिर 5 है तो इस तरह हमारी जो present value बन रही है वो 108, 105 और 102 बन रही है तो यह है दोस्तो हमारा first question we have only put the value of the question into that formula and get the required answer के ह हमारे पास यह answer आ जाएगा और after getting the answer we have to describe the relationship between the bond price and interest rate या present value और interest rate तो हम देख रहे हैं कि यहां पर जो interest rate है वो 3 है 4 है और 5 है जैसे जैसे हमारे पास interest rate increase हो रहा है the present value of the bond will be decreased तो that is the relationship between the present value and the interest rate तो यह भी हमने इसमें देख लिया इसके बाद दोस्तों के बाद दोस्तों के तो यह हमारा first question था इसके बाद हमारा second question है second question में देखें formula मैंने लिखा है कि the formula for calculating the real interest rate is nominal interest rate and minus inflation rate तो that is the also called the Fisher equation इसकों Fisher equation भी कहते है putting the value into the equation वो हमारे पास क्या है जी हमारे पास जो question के अंदर हमें बताया गया है कि हमारे पास जो है वो fixed percent जो है वो interest rate है और inflation rate वो 4 पर सेंट है तो हमने यहां पर मैंने देखें fix percent minus 4 percent over nominal rate is हमारे पास आजाएगा 2 percent या real rate हमारे पास 2 percent आजाएगा आगे है what compensation of borrow is given to the lender when the company पे nominal interest rate तो अब यह देखें कि जब हम लोग nominal interest rate या real nominal interest rate पे borrow कर रहे होता है तो it means के we are paying extra interest rate to the lender और अगर हम उसमें फे inflation minus कर देते हैं तो it means के we have paying the interest rate by the minimum interest rate तो यह इसका मतलब एक compensation हो जाएगा बरबर के लिए और lender के लिए दोस्तों यह थी हमारी आसाइनमेंट्स एम जी टी वन वन की money and banking की मौफिन भाई का channel देखते रहिए youtube.com slash vss4u और मौफिन भाई की website भी ज़रूर विजिट कीजिए vufff.com उस पे भी काफी सारा helping material आपको available है in terms of assignments, gtb's, quizzes and past paper ठीक है अब वहाँ पे जाएए और उसको ज़रूर विजिट कीजिए थैंक यू वेरी मच्छ दोफ्तो, Allah Hafif